अगर आप इस साल delhi university में एडमिशंस के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूं delhi university में अगर आप स्ट्रीम स्विच करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस क्या होता है। पहले आप लोगों की जो है मेरिट सिस्टम हुआ करता था, कट ऑफ रिलीज होती थी, कोई भी स्टूडेंट किसी भी कोर्स में एडमिशन ले लेता था। लेकिन जब सीयूईटी का एग्जाम आया तो उसमें एक delhi university ने कंडीशन रख दी कि आप लोगों को अपने क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट के अंदर ही एग्जाम देना है। तो स्टूडेंट के माइंड में एक डाउट आया कि यार मैंने अगर क्लास ट्वेल्थ में साइंस ली थी तो साइंस के सब्जेक्ट से एग्जाम दूंगा और मेरे को एडमिशन लेना है बीए ऑनर्स इन इकोनॉमिक्स के अंदर, या फिर मेरे को एडमिशन लेना है बीए ऑनर्स इन हिस्ट्री के अंदर, तो मेरे साइंस के सब्जेक्ट मेरे को कैसे हेल्प करेंगे। तो इस डाउट को मैं प्रॉपरली आज क्लियर कर दूंगा। तो देखिए delhi university में कुछ भी नहीं बदला एक तरीके से, आप लोगों का बस मेरिट का सिस्टम जो है क्लास ट्वेल्थ की परसेंटेज को रिप्लेस कर चुका है सीयूईटी के स्कोर से। तो यहाँ पे होता क्या है, जब आप लोग अपने एग्जाम देते हैं, क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हुए एग्जाम देते हैं, उसका आपको डोमेन एग्जाम देना है सीयूईटी के एग्जाम के अंदर। उसके रिजल्ट के बेसिस पे आप चाहें तो बाकी कोर्सेज में एडमिशन भी ले सकते हैं, लेकिन आप लोगों को उसके लिए इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है फुलफिल करना होगा। अब इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, उससे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट को मार्क कर लो। आपके पास क्लास ट्वेल्थ में आपने जो सब्जेक्ट पढ़ा है सिर्फ और सिर्फ उसी का ही एग्जाम देना है। ये चीज मैं आपको बार-बार क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये चीज रहती है कि मेरे को अगर हिस्ट्री ऑनर्स करना है तो मेरे को हिस्ट्री का ही एग्जाम देना पड़ेगा। लास्ट ईयर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसी चीजें हुई थी। तो ये आप लोगों के सामने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है delhi university का, तो साफ-साफ मेंशन है कि स्टूडेंट को उसी के अंदर अपीयर करना है जिसके अंदर स्टूडेंट ने अपने क्लास ट्वेल्थ के अंदर स्टडी करी है। अब मैं आप लोगों को लेके जाता हूँ सीधा सीयूईटी की वेबसाइट पे, जिसपे आप लोगों को पूरा जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा स्ट्रीम स्विच करने का। इससे बेस्ट एग्जांपल आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो जो भी स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं इस साल delhi university के अंदर, सबसे पहले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले टाइम में आपके पास बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो आएगी delhi university से एडमिशन रिलेटेड चीजें, एक एक चीज हम सॉर्ट आउट करेंगे यहाँ पे बैठ के, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपके पास नीचे जब आप जाते हो तो यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ने अपने जो है ना यूनिवर्सिटी के एडमिशन की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि भाई हमें कौन से कोर्स में कौन से सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है। अब एक एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। देखिए कोई स्टूडेंट है जो कर रहा है बीएससी ऑनर्स इन बायोलॉजी, तो यहाँ पे जब delhi university ने सब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट रखी तो क्या मेंशन करा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली सब्जेक्ट मेंशन करे गए हैं, क्योंकि भाई आप खुद भी सोचो ह्यूमैनिटीज का स्टूडेंट बीएससी तो करना चाहेगा नहीं, तो उसके लिए यहाँ पे कोई सब्जेक्ट मेंशन करना मतलब एक तरीके से यूजलेस है। दूसरा, कॉमर्स स्टूडेंट के भी बारे में बात करें तो कोई student BSc honours in botany तो कर नहीं सकता कॉमर्स का स्टूडेंट, ये चीज पहले भी हुआ करती थी। लेकिन जब आप जाते हैं साइंस का स्टूडेंट कॉमर्स के कोर्सेज में एडमिशन ले सकता है, साथ में आर्ट्स के कोर्सेज में भी एडमिशन ले सकता है। Same with arts and commerce, दोनों ही लोग आपस में अपने डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन दोनों ही कॉमर्स और आपके आर्ट्स के स्टूडेंट साइंस रिलेटेड कोर्सेज में एडमिशन नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ मेंशन करा गया कि भाई फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और बायोलॉजी। अब चलिए नीचे की तरफ चलते हैं।
जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल है यहाँ पे बीए ऑनर्स इन जर्नलिज्म, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा गया, English and any three from section two, या फिर आप जनरल टेस्ट का एग्जाम दे दीजिए, ठीक है। Any three, any three mention करने का ही रीजन ये है, अगर साइंस का स्टूडेंट है तो पीसीएम ले ले, कॉमर्स का स्टूडेंट है तो अपने तीन सब्जेक्ट ले ले, आर्ट्स का स्टूडेंट है तो अपने तीन सब्जेक्ट ले ले। सम, समझ में आई आपको ये चीज? चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। चलिए पहले ह्यूमैनिटीज का देख लेते हैं। बीए ऑनर्स इन हिस्ट्री में क्या मेंशन करा गया है, any one from section one, यानी कि एक लैंग्वेज ले लो और बाकी तीन सब्जेक्ट अपने क्लास ट्वेल्थ के ले लो। तो पीसीएम वाला भी अगेन यहाँ पे हिस्ट्री में अप्लाई कर सकता है, दूसरा कॉमर्स का स्टूडेंट भी अपने तीन सब्जेक्ट की मेरिट बनवा के यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकता है। अब नीचे आ जाते हैं, ठीक है। आपको आई होप समझ में आ रहा होगा कि भाई स्ट्रीम कैसे स्विच हो रही है delhi university के केस के अंदर। अब कोई मैनेजमेंट के कोर्स में एडमिशन लेना चाहता है तो यहाँ पे delhi university ने स्पेसिफिकली बोल दिया इंग्लिश होनी चाहिए, मैथ्स होनी चाहिए और जनरल टेस्ट होना चाहिए। अब यहाँ पे कंडीशन क्या होगी, कोई स्टूडेंट है जिसके पास कॉमर्स विद मैथ्स है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, कोई स्टूडेंट है जिसके पास पीसीएम है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, इसके अलावा आर्ट्स का स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकता। तो हर चीज डिपेंड करती है आपके सब्जेक्ट के ऊपर और delhi university ने जो क्राइटेरिया मेंशन करा है वो आप फुलफिल कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। अब बीएफए हो गया, फाइन आर्ट्स हो गया, ये साइंस भी स्टूडेंट कर सकता है, कॉमर्स का भी कर सकता है, ह्यूमैनिटीज का भी कर सकता है। तो ये है आप लोगों का पूरा का पूरा सॉल्यूशन इस क्वेरी पे कि भाई जो स्टूडेंट बोल रहा है कि स्ट्रीम स्विच कैसे करेंगे, तो ऐसे आप, आप लोगों को अपनी जो है स्ट्रीम स्विच करेंगे। इसका एक बेस्ट तरीका क्या है प्रिपरेशन करने का, आपको अपने क्लास ट्वेल्थ की सब्जेक्ट पे अपनी होल्ड बनानी है। अगर आप ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट है, आपके पास एक्स्ट्रा सब्जेक्ट फिजिकल एजुकेशन का है, तो फिजिकल एजुकेशन से भी आप काफी अच्छी एडवांटेज ले सकते हैं अपने मेरिट बनाने के अंदर। तो कुल मिला के बात यह है भाई, अपनी क्लास ट्वेल्थ की तैयारी अच्छे से करो, जनरल टेस्ट पे फोकस रखो। जनरल टेस्ट भी आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज में एडमिशन दिलाने के लिए जो है एलिजिबल बना देता है। साथ में delhi university कंसिडर करता है बेस्ट स्कोर को। कई सारे कोर्सेज में, जैसे कि मैंने आपको भी बैचलर ऑफ जर्नलिज्म का दिखाया था, तो उसमें क्या बोला गया कि इंग्लिश प्लस जनरल टेस्ट दे सकते हो या फिर इंग्लिश प्लस क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स दे सकते हो। अगर आपको लगता है भाई सब्जेक्ट्स में मेरी होल्ड अच्छी नहीं है तो जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन आज से स्टार्ट कर दो। आपके पास सारे तरीके एडमिशन लेने के लिए। अगर आप इसके एंट्रेंस एग्जाम की अच्छे से तैयारी भी करना चाहते हैं तो आज ही जुड़ जाइए हमारे साथ, डाउनलोड कर लो Higher Education की Application, जिसमें हम डेली लाइव क्लासेस के थ्रू आप लोगों की प्रिपरेशन करा रहे हैं। हमारे पास स्पेसिफिकली जो स्टूडेंट delhi university में एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं, स्पेशलाइज्ड कोर्स अवेलेबल है सीयूटी के अंदर। आपको पर्टिकुलर कोर्स में जिसमें भी जाना है हम उसके हिसाब से आपकी तैयारी करवाएंगे, आपके कोर्स की मैपिंग करवाएंगे। हमारे करियर काउंसलर आप लोगों को प्रॉपर सपोर्ट पहुंचाते हैं आपके एडमिशन प्रोसेस तक। तो जब तक आपका एडमिशन आपके डिजायर्ड कॉलेज में नहीं हो जाता, कोर्स में नहीं हो जाता, हम लोग आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। तो इस तरीके से आपको करना क्या है, डाउनलोड कर लेनी है Higher Education की Application. डेली लाइव क्लासेस हैं, आपको कंप्लीट सपोर्ट मिलता है टीचर के साथ, वन ऑन वन इंटरेक्शन हम करवाते हैं। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.